हेलो एवरीबॉडी, आज के lecture videos में हम Moving Average Method चल माध्य विधि के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम इस चल माध्य विधि को समझ लेते हैं कि ये क्या होती है। वर्तमान समय में दीर्घकालीन प्रवृत्ति ज्ञात करने के लिए सबसे ज़्यादा उपयोग इसी विधि का किया जा रहा है, Moving Average Method का उपयोग किया जा रहा है। यह विधि उच्च वचनों को एक बड़ी सीमा तक कम करने की आसान विधि है। ये चल माध्य की गणना करते समय इसमें सबसे पहले एक अवधि निश्चित कर ली जाती है। जैसे मान लीजिए चल माध्य की अवधि तीन वर्ष, पाँच वर्ष, चार वर्ष, छः वर्ष, सात वर्ष इत्यादि हो सकती है। यानी चल माध्य की जो अवधि है वह कुछ भी हो सकती है। अब हम मान लेते हैं कि चल माध्य की अवधि तीन वर्ष है, तो सबसे पहले श्रेणी के तीन वर्षों के मूल्यों को जोड़कर उनका माध्य ज्ञात किया जाएगा और इस माध्य को दूसरे वर्ष के समक्ष लिखा जाएगा, क्योंकि पहले तीन वर्षों का औसत वर्ष दूसरा वर्ष होगा। अब अगला माध्य मूल्य ज्ञात करने के लिए पहले वर्ष के मूल्य को छोड़ देंगे और अगले चौथे वर्ष के मूल्य को जोड़ेंगे और जो मूल्य आएगा उस माध्य मूल्य को तीसरे वर्ष के माध्य मूल्य, तीसरे वर्ष के मूल्य के सामने रखेंगे, क्योंकि दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ष का माध्य वर्ष जो होगा वह तीसरा वर्ष होगा। इस प्रकार से हम अगले वर्षों के माध्य मूल्य ज्ञात करेंगे। इस विधि में चल माध्य ज्ञात करने के लिए निम्न सूत्रों का प्रयोग किया जाता है। जैसे मान लीजिए हमें तीन वर्षीय चल माध्य three yearly moving average calculate करना है, तो हम श्रेणी के सबसे पहले के तीन वर्ष मान लीजिए एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री, इन तीनों वर्षों के मूल्यों का योग करेंगे और उसमें तीन का भाग देंगे और उसको फिर हम एक्स टू यानी दूसरे नंबर के जो वर्ष है उसके सामने उस माध्य मूल्य को रखेंगे। इसी तरह से हम अगला माध्य मूल्य जब निकालेंगे तो उसमें एक्स वन वर्ष के मूल्य को हम छोड़ देंगे और x two, x three, x four इन तीन वर्ष के मूल्यों को जोड़ेंगे और तीन का भाग देंगे और उस माध्य मूल्य को एक्स थ्री वर्ष के सामने रखेंगे। इस तरह से हम तीन वर्षीय चल माध्य ज्ञात करेंगे।
अब ये तो बात हुई हमारी तीन वर्षीय चल माध्य ज्ञात करने की। इसमें हमने तीन का भाग इसलिए दिया है क्योंकि हम तीन वर्षीय चल माध्य ज्ञात कर रहे हैं। अब मान लीजिए हमें अगर पाँच वर्षीय चल माध्य ज्ञात करना हो तो हम श्रेणी के पाँच वर्षों के मूल्यों को जोड़ेंगे और पाँच का भाग देंगे। जैसे कि इसमें लिखा हुआ है x one, x two, x three, x four, x five, ये पाँच वर्ष हैं, इन पाँच वर्ष के मूल्यों को जोड़ेंगे और पाँच का भाग देंगे। इसी तरह से अगर हमें अगला माध्य मूल्य निकालना है तो हम एक्स वन को छोड़ देंगे और x two, x three, x four, x five और एक्स सिक्स इसके मूल्यों को जोड़ेंगे और एक्स फोर के सामने उस माध्य मूल्य को रखेंगे। इसी तरह से अगर हमें अगला माध्य मूल्य निकालना है तो अब हम एक्स टू को छोड़ देंगे और x three, x four, x five, x six और एक्स सेवन वर्ष के मूल्यों को जोड़ेंगे और उसमें पाँच का भाग देंगे और उसे पांचवें वर्ष के मूल्य के सामने रखेंगे। इस तरह से हम पंचवर्षीय चल माध्य की गणना करेंगे। यहाँ पर हमने पाँच का भाग इसलिए दिया है क्योंकि हम पाँच वर्षीय चल माध्य की गणना कर रहे हैं। इसी तरह से हम सात वर्षीय चल माध्य की गणना कर सकते हैं। अगर हमें सात वर्षीय चल माध्य की गणना करना है तो हम क्या करेंगे, हम श्रेणी के सात वर्षों के मूल्यों को जोड़ेंगे और उसमें सात का भाग देंगे और उसे चौथे वाले वर्ष के सामने उस माध्य मूल्य को हम रखेंगे। इसी तरह से अगला माध्य मूल्य अगर हमें निकालना है तो पहले वर्ष के मूल्य को छोड़कर एक्स टू से एक्स एट तक के वर्षों के मूल्य को जोड़ेंगे और उसमें सात का भाग देकर जो माध्य मूल्य आएगा उसको एक्स फाइव वर्ष के सामने रखेंगे। इस तरह से हम सात वर्षीय माध्य मूल्य को ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पर हमने सात का भाग इसलिए दिया है क्योंकि हम सात वर्षीय चल माध्य की गणना कर रहे हैं। छात्रों, अब हम एक एग्जाम्पल के द्वारा यह समझेंगे कि Moving Average Method के द्वारा थ्री ईयरली ट्रेंड वैल्यू किस तरह से फाइंड आउट किया जाता है। इस सवाल में हमको दो वेरिएबल्स दिए हुए हैं, वर्ष दिया हुआ है 1990 से 1999 तक और इन वर्ष की हमको सेल दी हुई है। इससे हमको three yearly trend value find out करना है।
इस स्क्रीन पे आप देखें, कॉलम नंबर वन पे हमने ईयर को प्रदर्शित किया है जो कि हमको सवाल में दिया हुआ है, और कॉलम नंबर टू में हमने सेल्स को दर्शाया है जो कि हमको सवाल में दी हुई है। अब कॉलम नंबर थ्री में देखिए आप, चूंकि हम तीन वर्षीय चल माध्य निकाल रहे हैं, three yearly moving average calculate कर रहे हैं, इसलिए हम तीन वर्षों के मूल्यों का योग करेंगे और उन तीन वर्षों के बीचों बीच का जो वर्ष होगा उस वर्ष के सम्मुख उस योग को, उस मूल्य को हम रखेंगे। तो यहाँ पर आप सबसे पहले देखिए उन्नीस सौ नब्बे, इक्यानवे और बयानवे, इन तीन वर्षों की सेल हमको दी हुई है थर्टी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव। इन तीनों सेल्स को हमने जोड़ा, कितना आया नाइन्टी। उसको हमने उन्नीस सौ इक्यानवे वर्ष के सामने रखा। अब दूसरा चल योग जब हम निकालेंगे तो वहाँ पर उन्नीस सौ नब्बे की जो सेल है थर्टी, उसको हम छोड़ देंगे और उन्नीस सौ इक्यानवे, बयानवे और तिरानवे, इन तीन वर्ष की सेल जो दी हुई है ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव, ट्वेंटी, इन तीनों सेल्स को हम जोड़ेंगे और इस तरह से हमको जोड़ जो मिल रहा है, टोटल मिल रहा है हमको सेवेंटी नाइन। इस सेवेंटी नाइन को हम वर्ष उन्नीस सौ बयानवे के सामने रखेंगे, क्योंकि वर्ष उन्नीस सौ बयानवे जो है वह है उन्नीस सौ इक्यानवे, बयानवे और तिरानवे, इन तीनों वर्ष के बीच का वर्ष है। इस तरह से विद्यार्थियों, हम जब थ्री ईयरली Moving Average निकालते हैं तो सबसे पहले हम तीन वर्षों के योग को, तीन वर्षों के जो मूल्य दिए हुए हैं उसको जोड़ेंगे और बीच वाले वर्ष के मूल्य के सामने रखेंगे। फिर दूसरा जब हम चल योग निकालेंगे तो ऊपर वाले वर्ष के मूल्य को हम छोड़ देंगे और फिर हम नीचे से यानी उन्नीस सौ इक्यानवे, बयानवे और तिरानवे, इन तीन वर्षों के सेल्स को हम जोड़ेंगे और बीच वाले जो वर्ष है उन्नीस सौ बयानवे उसके सामने रखेंगे। इसी तरह से अब अगला जब हम चल योग निकालेंगे तो वहाँ पर हम थर्टी, ट्वेंटी फाइव इन दोनों को छोड़ देंगे और थर्टी फाइव जो कि उन्नीस सौ बयानवे की सेल है, उन्नीस सौ तिरानवे की ट्वेंटी, उन्नीस सौ चौरानवे की ट्वेंटी फोर, इन तीनों सेल्स को हम जोड़ेंगे और उन्नीस सौ तिरानवे के सामने रखेंगे जो कि सेवेंटी नाइन आ रहा है। अब इसी तरह से हम ऊपर की एक सेल्स को छोड़ते जाएंगे और नीचे की एक सेल्स को ऐड करते जाएंगे और बीचों बीच वाले वर्ष में उस चल योग को रखेंगे। इस तरह से हमको कॉलम नंबर थ्री में तीन वर्षीय चल योग प्राप्त हो गया है। यहाँ पर विद्यार्थियों आप देखिए 1990 वाले वर्ष के सामने कॉलम नंबर थ्री में डैश लगा हुआ है और 1999 वाले वर्ष के सामने भी कॉलम नंबर थ्री में डैश लगा हुआ है, क्योंकि ये दोनों ही वर्ष जो हैं किसी भी जो तीन तीन वर्ष की हम जोड़ी बना रहे हैं उन तीनों वर्ष की जोड़ी का औसत वर्ष नहीं है, इसलिए इन वर्षों के सामने डैश लगा हुआ है। अब अभी तक तो हमने तीन वर्षीय चल योग निकाला है जो कि कॉलम नंबर थ्री में दिखाया गया है। अब छात्रों, चूंकि हम तीन वर्षीय चल योग निकाल रहे हैं इसलिए हमने जो कॉलम नंबर थ्री में जो डाटा फाइंड आउट किया है, यानी तीन वर्ष का चल योग निकाला है, उस चल योग में तीन का भाग देंगे और उसको कॉलम नंबर फोर में लिखेंगे। वही हमारा थ्री ईयरली Moving Average कहलाएगा। जैसे कि आप देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे का जो हमने थ्री ईयरली एवरेज निकाला है कॉलम नंबर थ्री में नब्बे है वह है, उस नब्बे में हम तीन का भाग देंगे तो हमको कॉलम नंबर फोर में जो आप तीस देख रहे हैं वह प्राप्त होगा। इसी तरह से सेवेंटी नाइन में भी थ्री का भाग देंगे, सेवेंटी नाइन में फिर थ्री का भाग देंगे तो ट्वेंटी सिक्स आएगा, सिक्सटी नाइन पे थ्री से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी थ्री आएगा, फिर सेवेंटी सेवन में थ्री से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, सेवेंटी नाइन में थ्री से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स आएगा, एट्टी टू को थ्री से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा और एट्टी सिक्स को भी थ्री से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी एट आएगा। विद्यार्थियों, आप एक बात को ध्यान रखें कि जब भी हम चल माध्य विधि से Moving Average निकालते हैं या ट्रेंड वैल्यू फाइंड आउट करते हैं तो वहाँ पर पॉइंट के बाद में जो भी डिजिट, डिजिट आते हैं उसको हम ध्यान में नहीं रखते हैं, उसको हम छोड़ देते हैं। यानी जो राउंड फिगर में जो वैल्यू होती है उसी को हम चित्र में दर्शाते हैं।
अब आप इस स्क्रीन को देखिए, जिसमें चार्ट नंबर वन में हमने थ्री ईयरली Moving Average को दर्शाया हुआ है। यहाँ पर इस टेबल में चूंकि हमको सेल्स कॉलम नंबर टू में जो दी हुई है वह सवाल में दी हुई थी, उसको हमने इस चार्ट में ओरिजिनल लाइन, ओरिजिनल लाइन कहा है, जो कि ब्लू कलर की लाइन है, उससे इसको हमने दर्शाया है। और इस टेबल में देखिए यहाँ पर जो कॉलम नंबर फोर है, इसमें हमने जो वैल्यू फाइंड आउट किया है उस वैल्यू को, जो कि ट्रेंड वैल्यू कहलाती है, इस वैल्यू को हमने रेड लाइन से इस चार्ट में दर्शाया है। इस तरह से हमने तीन वर्षीय चल माध्य ज्ञात किया है और उन दोनों जो कि ओरिजिनल वैल्यू और ट्रेंड वैल्यू, इन दोनों वैल्यू को हमने चार्ट नंबर वन में दर्शाया है। इस तरह से विद्यार्थियों, इस सवाल में आपने सीखा कि किस तरह से हम तीन वर्षीय चल माध्य ज्ञात करते हैं। आपको एग्जाम में जब ये सवाल आए तो आपको तीन वर्षीय चल माध्य ज्ञात करना है, जो अभी हमने सीखा है उसको, और फिर ओरिजिनल वैल्यू और ट्रेंड वैल्यू जो हम फाइंड आउट करते हैं, इन दोनों को रेखा चित्र में आपको प्रदर्शित करना है। विद्यार्थियों, इस टेबल में कॉलम नंबर फोर में जो माइनस थ्री लिखा हुआ है वह मिसप्रिंट है, उस पर ध्यान ना दें, वह केवल डैश है। छात्रों, अब हमारे सामने एग्जाम्पल नंबर टू है और इसमें कहा गया है कि चाय के उत्पादन से संबंधित समंकों से चल माध्य विधि यानी Moving Average Method द्वारा चार वर्षीय उपनति मूल्य ज्ञात करके ग्राफ पेपर में अंकित कीजिए। इस सवाल में हमको चार वर्षीय उपनति मूल्य ज्ञात करना है, वह भी चल माध्य विधि के द्वारा। तो इस सवाल में भी हमको दो तरह के चर दिए हुए हैं। पहला चर दिया हुआ हमको वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी से उन्नीस सौ अंठानवे तक, और इन्हीं सभी वर्षों के चाय का उत्पादन हमको दिया हुआ है। इससे अब हम चार वर्षीय चल माध्य की गणना करेंगे। आइए इसकी, इस स्क्रीन को आप देखिए। इस स्क्रीन में हमने four yearly moving average calculate किया है।
कॉलम नंबर वन में ईयर जो कि हमको सवाल में दिए हुए हैं उसको हमने दर्शाया है, और कॉलम नंबर टू में हमने चाय के उत्पादन को दर्शाया है, वह भी हमको सवाल में दिया हुआ है। इस तरह से ये दोनों वेरिएबल्स ईयर और प्रोडक्शन ऑफ टी, ये दोनों हमको सवाल में दिए हुए हैं। अब आप कॉलम नंबर थ्री को देखिए, जिसकी हेडिंग है फोर ईयरली मूविंग टोटल, यानी हमको चार वर्षों के मूल्यों को यहाँ पर जोड़ना है। चार वर्ष के मूल्य कौन-कौन से होंगे? उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नब्बे और उन्नीस सौ इक्यानवे। इन चारों वर्षों के जो चाय का उत्पादन है चार सौ बासठ, पाँच सौ दस, पाँच सौ पच्चीस और चार सौ सत्तर, इन चारों को, चारों जो उत्पादन है टी का, इन चारों वैल्यू को हम जोड़ेंगे और जोड़ के हम चारों वर्ष के जो बीचों बीच होगा वहां पर उसको हम लिखेंगे। जैसा कि मैंने आप लोगों को इन चारों वैल्यू को ब्लैक वाले ब्रैकेट से दिखाना चाहा है, आप इसको देखिए। ब्लैक वाले ब्रैकेट में ये चारों वैल्यू है और इन चारों वैल्यू का योग करके हमने उन्नीस सौ नवासी और उन्नीस सौ नब्बे इन दोनों के बीच वाली लाइन पे हमने लिखा है उन्नीस सौ सड़सठ, ये लिखा हुआ हमने कॉलम नंबर थ्री में। अब यहाँ पर हमने चार वर्ष के मूल्यों को जोड़ा है और चारों वर्ष के जो बीच वाला, चारों वर्ष का जो बीच मध्य बिंदु है उसके बीच में हमने उस योग को लिखा है, यानी उन्नीस सौ सड़सठ को लिखा है, जो कि आप ब्रैकेट फर्स्ट में आप देख रहे हैं। अब हम दूसरा योग निकालेंगे, तो जो उन्नीस सौ अट्ठासी वाला वर्ष है उसका जो हमको टी का उत्पादन दिया हुआ है चार सौ बासठ, उसको हम छोड़ देंगे और पाँच सौ दस, पाँच सौ पच्चीस, चार सौ सत्तर, पाँच सौ पंद्रह इन चारों वैल्यू को हम लेंगे, इन चारों को ऐड करेंगे, इन चारों को जोड़ेंगे और उसको चारों वर्ष के बीचों बीच वाली लाइन यानी उन्नीस सौ नब्बे और उन्नीस सौ इक्यानवे इन दोनों वर्ष के बीच में हम लिखेंगे और इनका टोटल आ रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी, जो कि कॉलम नंबर थ्री में लिखा हुआ है। आप रेड कलर का ब्रैकेट को देखिए, इस ब्रैकेट में ये दिखाया गया है कि चार वैल्यू को जोड़ा गया है और उन्नीस सौ नब्बे और इक्यानवे इन दोनों वर्ष के बीच वाली लाइन में ट्वेंटी ट्वेंटी को लिखा गया है।
तो इस तरह से छात्रों, जब हम फोर ईयरली Moving Average निकालते हैं तो चार वर्षों की चार वर्षों के मूल्य को जोड़ते हैं और उन चारों वर्ष के बीचों बीच में हम उस योग को लिखते हैं। फिर जब अगला हम चार वर्षीय योग निकालेंगे तो ऊपर की वैल्यू, जैसे कि हमने चार सौ बासठ को छोड़ा, उसके बाद वाले चार वैल्यू को लिया, उनको जोड़ा और फिर बीचों बीच में लिखा। फिर इसी तरह से फिर एक ऊपर का वैल्यू और छोड़ देंगे और नीचे की एक वैल्यू को और ऐड कर लेंगे। इस तरह से हम चार चार वैल्यू को जोड़ेंगे और बीचों बीच में, चारों वर्ष के बीचों बीच में उनको लिखते जाएंगे। इस तरह से हमको फोर ईयरली मूविंग टोटल प्राप्त होंगे, जो कि आप कॉलम नंबर थ्री में रेड कलर के फॉन्ट में आप देख रहे हैं। जब हम नीचे, सबसे नीचे अगर हमें किसी वर्ष की चार वर्षों की जोड़ी नहीं बनती है तो उसे हम छोड़ देना है, ये आपको ध्यान रखना है। जब तक चार वर्ष छात्रों, अब हमने कॉलम नंबर थ्री में फोर ईयरली मूविंग टोटल जो ज्ञात किया है उसको आप ध्यान से देखिए। ये जो रेड कलर के फॉन्ट में हमने टोटल को लिखा है, इसको आप देखिए, ये किसी भी वर्ष के सामने नहीं लिखा गया है, बल्कि दो वर्षों के बीच वाली जो लाइन है उस पर लिखा गया है। जैसे कि आप देखिए, फर्स्ट वाली वैल्यू उन्नीस सौ सड़सठ, यह वैल्यू उन्नीस सौ नवासी और उन्नीस सौ नब्बे, इन दोनों के बीच में लिखी गई है। ना तो ये वैल्यू उन्नीस सौ नवासी के सामने है और ना ही उन्नीस सौ नब्बे के सामने है। इसी तरह से ये रेड कलर की पूरी वैल्यू जो कि कॉलम नंबर थ्री में दी हुई है, यह किसी भी वर्ष के सामने नहीं लिखी गई है। तो अब हमको क्या करना होगा कि इन वैल्यू को हमको सेंटरिंग इनकी करनी पड़ेगी। इन्हें हमको केंद्रीय मूल्य हमको इनके ज्ञात करने पड़ेंगे, यानी हमको अब इन वैल्यू को केंद्र में लाना पड़ेगा, किसी वर्ष के सामने इनको हमको दर्शाना पड़ेगा। अब आप कॉलम नंबर फोर को देखिए। कॉलम नंबर फोर में हमने क्या किया है, जो कॉलम नंबर थ्री में हमने रेड फॉन्ट वाले डाटा कैलकुलेट किया है, इन दो दो वैल्यू को जोड़ के और उनके बीचों बीच में हमको, हमने उसको लिखा है। जैसे कि आप पहली वाली वैल्यू देखिए कॉलम नंबर फोर की थ्री नाइन एट सेवन, यह जो है 1967 प्लस 2020 का टोटल है। इन दोनों वैल्यू को हमने जोड़ा तो 3987 हमको प्राप्त हुआ। अब अगला, अगली वैल्यू हम किस तरह से जोड़ेंगे, 2020 प्लस 2060, इन दोनों वैल्यू को हम ऐड करेंगे तो हमें प्राप्त होगा 4080। अब आप देखिए 4080 किस किस वर्ष के सामने है, उन्नीस सौ इक्यानवे के सामने। इसी तरह से 3987 किसके सामने है, 1990 के सामने है। इस तरह से हमको, हम क्या करेंगे, ये जो कॉलम नंबर थ्री में जो रेड कलर की वैल्यू हमको मिली है, इन वैल्यू को दो दो वैल्यू को हमको जोड़ना है और बीचों बीच में उसको कॉलम नंबर फोर में पुटअप करना है। तो अब आप देखिए कि कॉलम नंबर फोर में सारी वैल्यू जो है केंद्र में आ चुकी है, केंद्रित हो चुकी है और वह किसी ना किसी वर्ष के सामने है। तो इस तरह से हमने इन वैल्यू को कॉलम नंबर फोर में केंद्रित कर लिया है और ये किसी वर्ष के सामने लिखी गई है। अब विद्यार्थियों कॉलम नंबर फाइव को आप देखिए, जहां पे हमने four yearly moving average calculate किया है। एक ध्यान देने वाली बात यह है कि जैसा कि पिछले एग्जाम्पल में हमने देखा था कि जैसे हमने तीन वर्षीय चल माध्य ज्ञात किया था, तो हमने जो टोटल वैल्यू आई थी हमारी उसमें हमने तीन का भाग दिया था, तीन वर्षों के योग को जोड़ा था और तीन का भाग दिया था। यहाँ पर इस सवाल में हम चार वर्षीय माध्य ज्ञात कर रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पे चार का नहीं बल्कि चार दूनी आठ का भाग हम सेंट्रिक वैल्यू पे देंगे। यानी कॉलम नंबर फोर पे जो हमने वैल्यू, वैल्यू कैलकुलेट किया है उस वैल्यू पे हम चार का नहीं बल्कि आठ का भाग देंगे। आठ का भाग इसलिए दिया जाता है क्योंकि जब हम सम संख्याओं वाले वर्षों के चल माध्य यानी ट्रेंड वैल्यू फाइंड आउट करते हैं तो हम दो बार वैल्यू को जोड़ते हैं। एक बार आप देखिए कॉलम नंबर थ्री में हमने जोड़ा है, कॉलम नंबर थ्री में कॉलम नंबर टू के चार वैल्यू को जोड़ा हमने और कॉलम नंबर थ्री में लिखा। फिर कॉलम नंबर फोर में हम जो वैल्यू हमने फाइंड आउट किया है वह है कॉलम नंबर थ्री की दो वैल्यू को हमने जोड़ के कॉलम नंबर फोर में वैल्यू को फाइंड आउट किया है। इस तरह से जब भी हम सम वर्षों के Moving Average निकालते हैं तो वहाँ पर उसका डबल का भाग दिया जाता है। अगर आप दो वर्षीय निकाल रहे हैं तो चार का भाग देना है, अगर आप चार वर्षीय निकाल रहे हैं तो आप आठ का भाग देंगे, और अगर हम छः वर्षीय चल माध्य ज्ञात करते हैं तो हम छः दूनी बारह का भाग सेंट्रिक टोटल पे देंगे, यानी जो कॉलम नंबर फोर की जो वैल्यू फाइंड फाइंड आउट किया है उस पे हम डबल का भाग करेंगे। तो यहाँ पर हम चार का भाग देंगे कॉलम नंबर फोर की, सॉरी यहाँ पर हम कॉलम नंबर जो फोर में हम जो वैल्यू फाइंड आउट किया है उस पे हम आठ का भाग देंगे। तो three nine eight seven divide by eight equal to four nine eight, जिसको कॉलम नंबर फाइव में हमने लिखा है। इसी तरह से forty eighty divided by eight equal to five one zero. इसी तरह से forty one seven zero divided by eight equal to five two one. इस तरह से ये जो कॉलम नंबर फोर में पर्पल कलर की जो वैल्यू दी हुई है, इन सभी वैल्यू पे यानी सेंट्रिक टोटल जो है उस पर हम आठ का भाग देकर कॉलम नंबर फाइव में four yearly moving average find out करेंगे, जिसको आप कॉलम नंबर फाइव में ग्रीन फॉन्ट कलर से आप देख रहे हैं। इस तरह से छात्रों हमने चार वर्षीय Moving Average कैलकुलेट किया। अब इस Moving Average को हमको रेखा चित्र में प्रदर्शित करना है, एक डायग्राम में इसको हमको दिखाना है। तो हम क्या-क्या दिखाएंगे, एक तो येलो कलर का जो हमको प्रोडक्शन टीका दिया हुआ है कॉलम नंबर टू में, जो कि ओरिजिनल वैल्यू हमकी हमारी, उसको हम प्रदर्शित करेंगे। और कॉलम नंबर फाइव में जो कि हमने four yearly moving average find out किया है, इसको हम रेखा चित्र में प्रदर्शित करेंगे। तो आइए इस रेखा चित्र को आप देखिए। चार्ट नंबर टू में यहाँ पर हमने ओरिजिनल वैल्यू और ट्रेंड वैल्यू, इन दोनों वैल्यू को हमने प्रदर्शित किया है। ओरिजिनल वैल्यू की ओरिजिनल लाइन जो है वह डार्क येलो कलर की है, और जो हमने four yearly moving average find out किया है वह ट्रेंड लाइन को हमने ग्रीन कलर से उसको हमने प्रदर्शित किया है। इस तरह से विद्यार्थियों, आज आपने इस lecture videos के माध्यम से तीन वर्षीय चलमाध्य और चार वर्षीय चलमाध्य का अध्ययन किया। मैं यह आशा करता हूं कि आपको यह lecture videos आपके अध्ययन कार्य में काफ़ी सहयोग, सहयोगी होगा। आप इसी तरह से मेरे lecture videos को देखते रहें और इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जो भी नए-नए वीडियो बनाऊंगा वो आप तक अतिशीघ्र पहुंचें। Thank you.